दोस्तों मारा education system जो है ना मतलब अगर हम बात करने degree की या diploma की दोनों का एक जैसा हाल है हमें ना बताया जाता है कि side पे करना क्या है ना हमें practical का knowledge होता है कि side पे basically करना क्या जाके तो वो AICT ने पूरा रखा हुआ है मतलब system की आपको क्या करना होता है internship करनी होती है अपनी degree के दोरान या degree के बाद तो तभी आपको idea लगेगा की practically आपको side पे क्या करना है तो आज आपके लिए लेकर आयो online 45 days की internship रहेगी और एक offer के साथ रहेगी तीन दिन का offer था आज last day है तो complete video देखो जिसने buy नहीं किया है limited seat है 56 seats बची है तो complete देखके apply कर लो जल्दी जल्दी तो इसमें क्या है 45 days की internship रहेगी building construction पे रहने वाली है 100 seats थी लेकिन 56 seats बची है last day offer है और यह offer को आपको गमान आनी है और solitude education यह लेके आया है internship important की हो है यह मैं आपको पहले बता चुका हूँ लेकिन अगर हम बात करें जो skills हमें चाहिए होती है जो guidance चाहिए होती है जो software का knowledge चाहिए होता है जो practical knowledge और confidence मिलता है वो हमें internship देती है तो आज आपके पास MOCA है eligibility criteria क्या है college student हो, fresh हो, working professional हो, diploma, b-tech, m-tech, site engineer या contractor हर एक इसको apply कर सकता है और इसमें सीखने को काफी ज़्यादा मिल सकता है आपको daily आप अपना schedule बना लीजिए आपको करना क्या है day 1 पे आपको जैसे ही internship मिलती है day 1 पे आपको drawing reading करनी है introduction और foundation का plan क्योंगी foundation से हमाँ start होगा day 2 पे भी हमें drawing reading फिर sequence क्या होता है construction का वो हमें पता करना है फिर हमें जो construction के दोरान activity होती है और BVS most important चीज़ है BVS आपको degree में मेरे खाल में BVS नहीं सिखाते हैं हमने तो नहीं पढ़ी थी ना आपने पढ़ी होगी लेकिन BVS site पे जाके हर एक platform पे जरूर पढ़ती है billing है, planning है, execution है, हर जगा construction में पढ़ेगी BVS column की होगी, beam की, foundation की, slab की, stair की ये सब चीज़े होती है फिर हम बात करते हैं, excavation का आपको knowledge होना चाहिए PCC measurement, footing RCC, plinth beam की RCC का knowledge फिर substructure का form book होता है वो बहुत important चीज़ है, क्योंकि measurement आपको करना चाहिए उसी base पे आप quantity निकालते हो क्योंकि जो भी topic यहाँ आपको 45 days में मिलने वाले हैं यह हर एक आपको site पे जाके काम पढ़ेंगे फिर हम बात करते हैं, day 17 को आपको क्या करना है column की जो form book measurement होता है यहाँ slab का form book measurement फिर column की RCC, slab की RCC जहां big measurement जो करनी होती है तीन पार्ट में आपको समझाए जागा basics advance में आपको समझाए जाने वाला है plaster का measurement, basics advance P.O.P की measurement कैसे करनी है P.O.P. Cornish जो measurement रहती है putti की, ball paint, B.O.Q. कैसे बनाते हैं, फिर हम बात करें S.O.R. जो रहते हैं हमारी या प्लंबी और सैनिटेशन का काम फिर हम बात करते हैं, contractor की billing type of will, यह सब चीज़ें आपको सिखाई जाने वाली हैं और यह आपको मोका दे रहा है solitude education सीखने का और colorful PDF notes रहेंगी जैसे आप सामने देख रहे हूँ एक demo आपके लिए कि ऐसे कुछ आपको notes मिलने वाले हैं, जो आपके साथ lifetime रहने वाले हैं, एक बार आपको notes मिलगे आप बच्चों को पढ़ा सकती हो खुद के बच्चों को, अपने seniors को कहीं भी use कर सकती हो और revision कर सकती हो करने वाली है, last day offer है, आपके लिए offer last day रखा गया, वन ट्रिपल नाइन का रहेगा है 10,000 इसका actual price है, और जल्दी जल्दी आपको download कर लो, description में link है, और ये mocha दुबारा नहीं मिलने मेला है, जल्दी जाके apply कर लो